किसान भाइयों नमस्कार, मैं विपिन सिंह आप सभी भाइयों का आपके अपने चैनल INDIAN FARMING GYAN में एक बार फिर से स्वागत है। किसान भाइयों, बरसात के सीजन में हम नेनुआ की खेती करके भी बढ़िया लाभ कमा सकते हैं। नेनुआ की फसल में लौकी, करेला, खीरा आदि से अधिक पानी सहन करने की क्षमता होती है। लगातार चार से पाँच दिन तक यदि बारिश भी होती रहे लेकिन खेत में पानी न रुके तो नेनुआ की फसल को बारिश से कोई नुकसान नहीं होता है। वहीं चार से पाँच दिन तक लगातार बारिश होती रहे तो लौकी, करेला, खीरा, बैगन आदि की फसल को भारी नुकसान पहुंचता है। यहाँ तक कि पूरी फसल ही चौपट हो जाती है। नेनुआ की अच्छी पैदावारी के लिए अच्छे किस्म के बीज का होना भी ज़रूरी होता है। आज के समय में ज़्यादातर किसान हाइब्रिड किस्मों को ज़्यादा महत्व देते हैं क्योंकि हाइब्रिड किस्में देसी की अपेक्षा ज़्यादा फल देती हैं। आज हम इस वीडियो के माध्यम से नेनुआ की एक फसल दिखाने जा रहे हैं जो एक हाइब्रिड किस्म है, जिसे लगाकर किसान काफ़ी संतुष्ट भी हैं। किसान भाइयों, इस वीडियो के माध्यम से जिस नेनुआ की फसल को आप देख रहे हैं यह ओसवाहा सीड्स कंपनी का सफ़ेदा नेनुआ है। यह एक हाइब्रिड किस्म है। बुआई के बाद जैसे ही फसल 45 दिन की होती है तो फल आने शुरू हो जाते हैं। 50 दिन की फसल होने पर पहली तुड़ाई हो जाती है। उसके बाद निरंतर पूरी फसल अवधि में एक से दो दिन के अंतराल पर नेनुआ की तुड़ाई होती रहती है। फसल में फल आपको थोड़ा कम दिखाई दे रहा होगा, कारण कि सुबह ही किसान ने तैयार फलों को तोड़ लिया है। किसान के बताने के हिसाब से ओसवाहा का सफ़ेदा बढ़िया फल दे रहा है। काफ़ी बारिश होने के बाद भी फसल को कोई नुकसान नहीं पहुंचा है। इसका फल लंबा, हल्का हरा और गोलाकार होता है। फल काफ़ी गुणवत्ता वाला होने के कारण बाज़ार में आसानी से बिक जाता है। किसान भाइयों, नेनुआ की फसल अवधि लगभग 120 से 130 दिन की होती है, लेकिन अच्छी तरह से देखभाल करने पर 160 से 180 दिन तक भी चली जाती है। बरसात में नेनुआ की बुआई जून, जुलाई और अगस्त में किया जाता है। बरसात में मचान विधि अपनाकर नेनुआ की खेती की जाती है। बीज से बीज की दूरी आठ फीट और लाइन से लाइन की दूरी सात से आठ फीट रखी जाती है। अपनी सुविधा के आधार पर यह दूरी कम या अधिक भी की जा सकती है। किसान भाई, ओसवाहा का सफ़ेदा नेनुआ एक बढ़िया किस्म है। यदि आप नेनुआ की खेती करते हैं तो इसे लगाकर नेनुआ की अधिक पैदावारी ले सकते हैं। किसान भाइयों, नेनुआ की फसल अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें। अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ फिर मिलेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।